नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं, ये हमने आलू से बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी नाश्ता बनाया है। और इसमें आप लोग को आटे या फिर ज़्यादा मैदे, इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो बाहरी परत है ना, वो हमने आलू से बनाया है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं और वीडियो स्किप मत करिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। बहुत टेस्टी नाश्ता बन, बनता है ये। और आप जिसको बना के खिलाएंगे ना, वो बहुत तारीफ़ करेंगे। तो इसके लिए हमने उबला हुआ आलू लिया है और तीन प्याज लिया है, हरी मिर्च, धनिया और ये मटर हमारे पास पहले से पड़ा था उबला हुआ, तो हमने मटर लिया है। और ये प्याज को हम बारीक बारीक काट लेंगे, हरी मिर्च, धनिया सबको हम काट लेंगे बारीक बारीक। और आलू जो उबला हुआ था ना, उसको हम किसी मैसर से या फिर कद्दूकस से, किसी चीज़ से आप लोग इसको एकदम बारीक, मतलब इसमें गुठलियाँ वगैरह नहीं होना चाहिए, उस तरह से इसको अच्छे से मसल लीजिएगा। आप लोग को जिस तरह से सुविधा पड़े उस तरह से कर लीजिएगा, बस गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो लीजिए, थोड़ा सा आलू हमने बचा लिया है, दो से तीन, और इसके बाद हम इसको मसल लेंगे अच्छे से। तो आलू दो से तीन हमने बचाया है, वो बाद में हम बताएंगे आपको कि उसकी क्या ज़रूरत पड़ेगी। तो इसमें हमने कॉर्नफ्लावर पाउडर डाला है तीन चम्मच। आप लोग चावल का आटा भी डाल सकते हैं और या फिर अरारोट पाउडर भी डाल सकते हैं। तो एक चम्मच हमने मैदा डाला है और इसको अच्छे से मसल लेंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि जो आलू का मॉइस्चर है ना, उसी में ही ये कोट हो जाएगा। और बस आटे के डो की तरह बनाना है। तो देखिए इस तरह से हम आटे के डो की तरह इसको बना लेंगे और हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के इसको चिकना कर लीजिएगा। तो लीजिए, इसको हमने गूंद लिया और इसको हम साइड में रख देते हैं और चलते हैं गैस की तरफ। तो इसमें भरने के लिए हम फिलिंग बनाते हैं। तो हमने पैन में एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है और आधा चम्मच हमने जीरा डाल दिया है। तो जीरा को चटक जाने देते हैं। इसके बाद हमने हरी मिर्च डाल दिया है। अगर आप लोग बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च का क्वांटिटी थोड़ा कम कर दीजिएगा। और इसके बाद हम प्याज काटे हैं बारीक बारीक, वो भी डाल देंगे। और ये अदरक है, इसको हमने कद्दूकस करके डाला है।
तो लीजिए, अदरक और प्याज, हरी मिर्च को अच्छे से भूनेंगे। प्याज में अच्छे से मतलब थोड़ा सा गोल्डन कलर का हो जाए, पक जाए, बस उतना ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। तो इसको अलटते पलटते हुए, चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। लीजिए, प्याज हमारा भुन गया है। अब इसमें हम मटर डालेंगे। मटर पहले से उबला हुआ है, अगर आप लोग का मटर कच्चा होगा तो आप लोग इसको प्याज के साथ ही डाल दीजिएगा और इसको अच्छे से पका लीजिएगा। तो लीजिए, इसके बाद हम मसाले डालेंगे। तो आधा चम्मच हमने लाल मिर्ची पाउडर डाला है। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, तो नमक थोड़ा कम डालिएगा क्योंकि इसमें काला नमक भी जाएगा। और इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे। इसके बाद थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। बस इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मटर के साथ और प्याज के साथ। इसके बाद हम इसको मैसर से मैश कर लेंगे, क्योंकि मटर हमारा पहले से पका हुआ है, ज़्यादा इसको पकाना नहीं पड़ेगा हमें। अगर आप लोग का मटर कच्चा होगा तो उसको पका लीजिएगा, फिर मैश करिएगा। तो हमने तीन से चार आलू रखा था, ये आलू छोटे छोटे थे ना, तो इसलिए तीन से चार। अगर आप लोग के बड़े साइज़ के आलू हों तो आप लोग एक ही आलू डालिएगा। तो लीजिए, आलू को भी अच्छे से मैश कर लेंगे। और हल्दी हम शुरू में भूल गए थे मतलब मसालों के साथ, तो थोड़ी सी हमने दो चुटकी के करीब हल्दी डाला है। आप लोग उसी समय डाल दीजिएगा मसालों के साथ ही। मैंने सोचा इसका कलर थोड़ा लाइट रखेंगे, लेकिन ये ज़्यादा ही लाइट लग रहा था, तो फिर मैंने कहा चलो हल्दी डाल ही देती हूँ, इसलिए हमने इसको बाद में डाला था हल्दी को। फिर हमने पनीर लिया है और पनीर को हम घिस देंगे इसमें मोटे वाले तरफ से। तो ये हमने सौ ग्राम पनीर लिया है। आप लोग इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, आप लोग के ऊपर है। और बिना पनीर के भी बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि पनीर डालेंगे तभी बनेगा। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे और धनिया डालने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
मिक्स करने के बाद इनको मतलब मिक्स करते करते इनको एक मिनट के लिए भूनेंगे, बिल्कुल बस थोड़ा, बस एक मिनट के लिए, ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे। बस थोड़ा सा जैसे मिक्स हो जाए अच्छे से और इसमें खुशबू भी अच्छी आ जाए, बस इतना ही भूनना है। तो लीजिए, हमने इसको अच्छे से भून लिया और गैस हमने बंद कर दिया। इसको ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा होएगा ना, तभी इसको बनाना शुरू करिएगा। तो जो हमने आलू का मतलब आटा गूना था ना, आलू वाला, जो डो बनाया था, उसकी एक छोटी छोटी हमने लोइयाँ तोड़ ली है और लोइयाँ हमने दस तोड़ा है उतने में। तो इसको ऐसे हाथों पे ऐसे फैला लेंगे सूखा मैदा लगा के और इसके बाद फिलिंग भरेंगे। तो ये थोड़ा गर्म है और इसको अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा। हम तीन चार बनाने के बाद इसको ठंडा कर लिए थे। शुरू में हमने बनाया था तो ये अच्छे से मतलब गर्म की वजह से अच्छे से सेट नहीं हो रहा था तो इसलिए मैंने इसको अच्छे से ठंडा कर लिया था। लीजिए, इस तरह से अच्छे से इसको फिलिंग को भर देंगे और सूखा मैदा लगाते हुए लीजिए इस तरह से। ये हरा धनिया लग गया इसको हटा देते हैं। और लीजिए जो आटे की लोई बनाते हैं ना, उसी तरह से बस इसकी Kachori इस टाइप की जैसे बनानी है। और लीजिए बन के तैयार हो गया। हमने चार चार बनाए हैं और पूरा बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आप लोग को। तो फिलिंग भी ठंडी हो गई है और इसको सारा बना लेते हैं। तो लीजिए बन के तैयार हो गया। देखने में कितना प्यारा लग रहा है ना। तो चलिए अब फ्राई कर लेते हैं। और गैस हमने ऑन कर दिया है और तेल गरम हो गया, मतलब ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा लाइट ही गर्म होना चाहिए। और गैस का फ्लेम कम रखिएगा। इसके बाद इसको डाल के इसको थोड़ी देर बाद ही टच करिएगा, क्योंकि इसके ऊपर ना ऐसे घी डालते रहिएगा, मतलब तेल। और लीजिए ये कि देखिए फूल गया ये तो। और ये आटे का है ना, पहले बार में डालेंगे तो ये मतलब कढ़ाई के तले में ना थोड़ा सा लगेगा, दूसरी बार में नहीं लगेगा। कोई भी चीज़ पहली बार डालो ना तो उसका थोड़ा सा मतलब कढ़ाई में चिपकता है। तो लीजिए इसको हमने अलट पलट के अच्छे से सेक लिया है और पहली बार में हमने एक डाल के देखा है कि अच्छे से ये फूल रहा है, सेट हो रहा है ना। तो अब इसके बाद हम जितना आएगा दो दो तीन तीन उतना डाल के हम सेकेंगे। तो लीजिए एक बार में हमने तीन तीन डाल के सेका है इसको, मतलब फ्राई किया है। तो लीजिए इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा, और ये देखिए कितना फूल गया है, फूली फूली बना है बिल्कुल। और खाने में इतना अच्छा लगता है ना कि आप लोग एक बार बनाएंगे ना तो फिर आप लोग खुद जानेंगे, हम क्या बताएंगे आप लोग को, आप लोग बना के देखिएगा। तो लीजिए हमने सारा बना लिया और हमने प्लेटिंग भी कर लिया है। तो आप लोग इसको सफ़र में भी लेके जा सकते हैं और दोस्त, मेहमान, रिश्तेदार मतलब सबको खिला सकते हैं। इस तरह की ये Kachori बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो आपने आटे, मैदे, सूजी किसी भी चीज़ का बहुत बनाया होगा, लेकिन इस तरह से नहीं बनाया होगा। तो इस तरह से आप लोग बना के खाइए और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, ये रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। और आप लोग अपने दोस्तों रिश्तेदारों में इसको शेयर भी करिएगा। तो इसको हम तोड़ के भी दिखा देते हैं आप लोग को, अंदर से बहुत मतलब भरा हुआ है, एकदम सॉफ्ट है खाने में। खाने के बाद तो ऐसा लग रहा है ना कि जैसे मत पूछो कितना अच्छा बना था ये। और ये देख रहे हैं जैसे ना एक साइड के किनारे इसके लग रहे हैं ना कि जो पाव वगैरह होते हैं ना, ब्रेड सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट नरम बना है। तो आप लोग भी अपने घर में बनाइए और खाइए और शेयर करना ना भूलिए। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।